Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। और संडे की छुट्टियों के बाद हम एक बार पुनः आपके वर्कशीट को लेकर उपस्थित हैं, तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। और आज की वर्कशीट है वर्कशीट नंबर थर्टीन, जो क्लास एट सामाजिक विज्ञान इतिहास पाठ दो की वर्कशीट है। इसमें हम लोग कंपनी का फैलता शासन पढ़ेंगे। इससे पीछे के वर्कशीट में हम लोगों ने प्लासी के युद्ध तक की पढ़ाई करी है और प्लासी के युद्ध के बाद अंग्रेजों का जो भारत में फैलने के लिए बहुत प्रमुख युद्ध था, वह युद्ध था बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी। तो सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में जब बक्सर की अंग्रेजों से अंग्रेजों और बंगाल के नवाब मीर कासिम के साथ लड़ाई होती है, जिसमें कि दिल्ली के बादशाह और अवध के नवाब सुजाउद्दीन भी शामिल थे। तो तीन शक्तियों को हराने के बाद कंपनी ने भारतीय रियासतों में कंपनी के राजनीतिक या व्यावसायिक प्रतिनिधि, जिन्हें रेजिडेंट कहा जाता था, तैनात कर दिए। मतलब कि हर रियासत में, हर राज्यों में अपने रेजिडेंट को कंपनी ने तैनात कर दिया। रेजिडेंट का काम कंपनी के हितों की रक्षा करना और उन्हें आगे बढ़ाना था। रेजिडेंट के माध्यम से कंपनी के अधिकारी भारतीय राज्यों के भीतरी मामलों में भी दखल कर देने लगे। मतलब वो वैसे बहाल तो हुए थे कंपनी के फ़ायदा के लिए, कंपनी के हितों की रक्षा के लिए, लेकिन आगे चल के भारत के जो रियासत थे, जहां वो रेजिडेंट थे, वहां के आंतरिक राजनीतिक मामलों में भी वो रेजिडेंट दखल देने लगे। अगला राजा कौन होगा, किसको पद पर बिठाया जाए, ये चीज़ें भी कंपनी के अफसर तय करना चाहते थे। कई बार कंपनी ने रियासतों पर सहायक संधि भी थोप दी। सहायक संधि क्या होता है ये आगे समझ हम जानेंगे। जो रियासत इस बंदोबस्त को मान लेती थी, मतलब सहायक संधि को जो रियासत, जो राजा मान लेते थे, उसे अपनी स्वतंत्र सेनाएं रखने का अधिकार नहीं रहता था। उसे कंपनी की तरफ से सुरक्षा मिलती थी और सहायक सेना के रख रखाव के लिए भारतीय शासक कंपनी को रकम देते थे। मतलब जिसके साथ यह होता था उस राज्य की सेनाएं भंग कर दी जाती थी और उस राज्य की रक्षा अब कंपनी की सेना करती थी और इसके लिए राज्य को कंपनी को पैसा देना होता था। अगर भारतीय शासक रकम अदा करने में चूक जाते थे तो जुर्माने के तौर पर उनका इलाका कंपनी अपने कब्जे में ले लेती थी। मतलब सेना के लिए जो पैसा राजाओं को देना होता था, वो पैसा देने में अगर वो चूक जाते थे तो उनका इलाका कंपनी हथिया लेती थी। उदाहरण के लिए जब रिचर्ड वेलेजली गवर्नर जनरल था, उस समय अवध के नवाब को अठारह सौ एक में अपना आधा इलाका कंपनी को सौंपने के लिए मजबूर किया गया, क्योंकि वो सहायक सेना के लिए रकम अदा करने से चूक गए और इसी आधार पर हैदराबाद के भी कई इलाके छीन लिए गए।
कंपनी ने काफ़ी चालाकी से काम लिया। एक तो उन्होंने रियासतों के सैनिक को ख़त्म कर दिया और दूसरी अपनी सैनिक के लिए पैसा मांगने लगे। अब रियासत के पास तो सैनिक भी तो नहीं थी कि वो कंपनी से लड़ते, इसलिए उनको चुपचाप कंपनी की बातें मानने में ही भलाई थी। और इस तरह से रियासतों के साथ गलत सहायक संधि करके कंपनी ने धीरे धीरे भारत पर अपना पांव जमा लिया और उसके बाद वो सीधी लड़ाई करके भी भारत में अपना प्रसार किए। सीधी लड़ाई क्या किए? <clears throat> मतलब आमने सामने की लड़ाई। आरंभिक वर्षों में शक्तियां अर्जित करने के बाद, मतलब शुरू के वर्षों में कंपनी ने अपनी शक्ति को बढ़ाया और कंपनी को अपने राजनीतिक और आर्थिक हितों पर खतरा दिखाई दिया। जब शक्ति को बढ़ाए तो उनको लगा कि अब मेरा राजनीतिक और आर्थिक हित अब खतरा से घिर रहा है, तो कंपनी ने प्रत्यक्ष सैनिक टकराव का रास्ता भी अपनाया, मतलब आमने सामने की लड़ाई भी कुछ राजाओं के साथ लड़ी। इसे हम दो उदाहरणों से समझ सकते हैं। मैसूर का टीपू सुल्तान, मैसूर में आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, मतलब अंग्रेज और मैसूरों के बीच युद्ध हुए थे, जिसमें कि हैदर अली मैसूर का जो शासक था वो 1761 तक अंग्रेजों से उसकी युद्ध हुई थी और उसके विख्यात पुत्र सत्रह सौ बिरासी से सॉरी सत्रह सौ इकसठ से सत्रह सौ बिरासी तक हैदर अली था, तो उस समय भी अंग्रेजों का मैसूर से युद्ध हुआ था। और उसके पुत्र टीपू सुल्तान ने जब हैदर अली के बाद मैसूर की गद्दी संभाली तो सत्रह सौ बिरासी से सत्रह सौ निन्यानवे के बीच वह रहा और इस के शासनकाल में भी अंग्रेजों से लड़ाई हुई थी। तो इन दोनों जैसे शक्तिशाली शासकों के नेतृत्व में मैसूर काफी ताकतवर हो चुका था। मालाबार तट पर होने वाला व्यापार मैसूर रियासत के नियंत्रण में था। मालाबार तट कहा जाता है, ये जो केरल का जो ये वाला तट होता है इसको मालाबार तट कहते हैं। तो यहाँ जो व्यापार होता था यह मैसूर रियासत के नियंत्रण में था, जहाँ से कंपनी काली मिर्च और इलायची खरीदती थी। सत्रह सौ पचासी में टीपू सुल्तान ने अपनी रियासत में पड़ने वाले बंदरगाहों से कंपनी को काली मिर्च और इलायची के निर्यात को रोक दिया। सुल्तान ने, मतलब टीपू सुल्तान ने, स्थानीय सौदागरों को भी कंपनी के साथ व्यापार करने से रोक दिया। सुल्तान ने फ्रांसीसी व्यापारियों के साथ भी घनिष्ठ संबंध विकसित किए और उनकी मदद से अपनी सेना का आधुनिकीकरण किया। सुल्तान के इन कदमों से अंग्रेज आग बबूला हो गए और मैसूर के साथ अंग्रेजों की चार बार सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर, सत्रह सौ अस्सी से चौरासी, सत्रह सौ नब्बे से बानवे और सत्रह सौ निन्यानवे की जंग हुई, चार बार लड़ाई हुई। श्रीरंगपट्टनम की जंग सत्रह सौ निन्यानवे में टीपू सुल्तान मारे गए और मैसूर का राजकाज पुराने वोडियार राजवंश के हाथों में सौंप दिया गया। इसके साथ ही मैसूर पर भी सहायक संधि थोप दी गई।
मतलब कि उसको भी धीरे धीरे अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया। और दूसरी लड़ाई अंग्रेजों की मुख्य हुई मराठों के साथ। अठारहवीं शताब्दी के आखिर में कंपनी मराठों की ताकत को भी काबू और खत्म करने के बारे में सोचने लगी थी। सत्रह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई में हार के बाद दिल्ली से देश का शासन चलाने का मराठों का सपना चूर चूर हो गया, मतलब मराठे हार गए। उन्हें कई राज्यों में बांट दिया गया। इन राज्यों की बागडोर सिंधिया, होलकर, गायकवाड़, भोसले जैसे अलग अलग राजवंशों के हाथों में थी। ये सारे सरदार एक पेशवा जो सर्वोच्च मंत्री के अंतर्गत एक राज्य मंडल कन्फेडरेसी के सदस्य थे। पेशवा इस राज्य मंडल का सैनिक और प्रशासकीय प्रमुख होता था और पुणे में रहता था। महादजी सिंधिया और नाना फडणवीस दो प्रसिद्ध मराठा योद्धा और राजनीतिज्ञ थे। एक के बाद कई युद्धों के द्वारा कंपनी ने मराठों को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। पहला युद्ध सत्रह सौ बिरासी में सालबाई संधि के साथ खत्म हुआ, जिसमें कोई पक्ष नहीं जीत पाया। दूसरा अंग्रेज मराठा युद्ध 1803 से 1805 में कई मोर्चों पर लड़ा गया। इसका नतीजा ये हुआ कि उड़ीसा और यमुना के उत्तर में स्थित आगरा और दिल्ली सहित कई भूभाग अंग्रेजों के कब्जे में आ गए। अंततः सत्रह अठारह सौ सत्रह से उन्नीस के तीसरे अंग्रेज मराठा युद्ध में मराठों की ताकत को पूरी तरह से कुचल दिया गया। पेशवा को पुणे से हटकर कानपुर के पास बिठूर में पेंशन पर भेज दिया गया। अब विंध्य के दक्षिण में स्थित पूरे भूभाग पर कंपनी का नियंत्रण हो चुका था। तो इस तरह से कंपनी ने धीरे धीरे पूरे भारत पर अपना वर्चस्व फैला लिया। तो बच्चों, इससे संबंधित कुछ और प्रश्न भी है और उन प्रश्नों को देख लीजिए। यहाँ चार प्रश्न दिया गया है। पहला प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने सहायक संधि के द्वारा भारतीय रियासतों पर किस प्रकार कब्जा किया? और दूसरा प्रश्न है, अंग्रेज ईस्ट टीपू सुल्तान से क्यों आग बबूला थे? इस लड़ाई के क्या परिणाम हुए? और तीसरा प्रश्न है, मराठा संघ के प्रमुख राजवंश कौन से थे? ये किस संघ, ये संघ किस प्रकार से शासित था? और चौथा प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने मराठों को किस प्रकार से अपने अधीन किया? तो चलिए अब इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। पहला प्रश्न है कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने सहायक संधि के द्वारा भारतीय रियासतों पर किस प्रकार कब्जा किया? तो इसका उत्तर है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय रियासतों पर सहायक संधि थोपा। इसके आधार पर रियासतों को अपनी स्वतंत्र सेना रखने का अधिकार नहीं होता था। कंपनी की सेना से इनको सुरक्षा मिलती थी। अगर कंपनी के सेना का खर्च रियासत देने में चूक जाते थे तो उनका इलाका कंपनी अपने कब्जे में ले लेती थी। इस तरह से कंपनी ने सहायक संधि के माध्यम से भारतीय रियासतों पर कब्जा किया।
अब दूसरा प्रश्न है, अंग्रेज टीपू सुल्तान से क्यों आग बबूला थे, इस लड़ाई के क्या परिणाम हुए? तो इसका उत्तर है, टीपू सुल्तान ने अपनी रियासत में पड़ने वाले बंदरगाहों से कंपनी को काली मिर्च और इलायची के निर्यात को रोक दिया, जिससे अंग्रेज टीपू सुल्तान से नाराज हो गए और इस लड़ाई में टीपू सुल्तान की हार हुई। मैसूर राज्य में पुराने बोडियार राजवंश का शासन स्थापित कर दिया गया। मैसूर पर भी सहायक संधि थोप दी गई। और प्रश्न तीन है, मराठा राजवंश के प्रमुख राजवंश कौन से थे, यह संघ किस प्रकार से शासित था? इसका उत्तर है, मराठा राजवंश के मराठा संघ के राजवंश थे सिंधिया, होलकर, गायकवाड़ और भोसले। यह सारे सरदार एक पेशवा के अंतर्गत एक राज्य मंडल के सदस्य थे। पेशवा राज्य मंडल का सैनिक और प्रशासकीय प्रमुख होता था और पुणे में रहता था। चौथा प्रश्न है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने मराठों को किस प्रकार से अपने अधीन किया? तो इसका उत्तर है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने सबसे पहले मराठों को अलग अलग राज्यों में बांट दिया, फिर युद्धों के द्वारा मराठों को हराकर उन्हें अपने अधीन कर लिया। तो बच्चों ये थी आपकी वर्कशीट और आपकी वर्कशीट के प्रश्न उत्तर, जो कि आपने सारे प्रश्न उत्तर कर लिए और आपने पूरी वर्कशीट देखी। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वर्कशीट में। Thank you.